अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां के किताब से चैप्टर नंबर 15 पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है barq e Kalisa। सबसे पहले आप लोग barq e Kalisa का मतलब समझिए कि इसका मतलब क्या होता है। देखिए, कलीसा का मतलब होता है चर्च, जहाँ पर क्रिश्चियन लोग इबादत करने के लिए जाते हैं। जिस तरह मुस्लिम धर्म के लोग मस्जिद में या फिर ईदगाह में इबादत करने के लिए जाते हैं, हिंदू धर्म के लोग मंदिर में इबादत करने के लिए जाते हैं, इन द सेम वे जो क्रिश्चियन लोग होते हैं ना, वो चर्च यानी कि कलीसा में इबादत करने के लिए जाते हैं। तो कलीसा यानी कि चर्च, और बर्क का मतलब होता है बिजली, यानी कि चर्च की बिजली। और इस चैप्टर में चर्च की बिजली कहा गया है एक लड़की को, जिसका नाम रहता है मिस। मिस नाम की वो जो लड़की है उसको इस चैप्टर के जो लेखक है मुसन्निफ़ akbaralahabadi, उस लड़की को, मिस नाम की लड़की को चर्च की बिजली कहे हैं। क्यों? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहती है, इतनी खूबसूरत रहती है कि akbaralahabadi उस लड़की के दीवाने हो गए रहते हैं। और उसी की खूबसूरती बयान करते हुए ठीक इस चैप्टर में नज़्म के तौर पर, कविता के तौर पर लिखे हैं कि वो लड़की किस तरह की है। और एक चीज़ आप लोगों को जानना ज़रूरी है कि ये जो चैप्टर है ये एक नज़्म तो है, नज़्म यानी कि कविता तो है, लेकिन नज़्म में भी ज़रीफ़ाना नज़्म है। ज़रीफ़ाना नज़्म उसे कहते हैं जिसमें हंसी मजाक हो, और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है वो है तंज़, यानी कि कमेंट हो। जिस नज़्म में कमेंट हो, किस, जिस भी चीज़ के बारे में वो नज़्म यानी कि कविता लिखी गई है उस चीज़ के बारे में कमेंट किया गया है, या तो उसकी अच्छाई पर या फिर बुराई पर, हंसी मजाक के तौर पर कमेंट किया जाता है, ताकि बात सीरियस ना हो। वो वो इंसान या फिर जिस चीज़ के बारे में मतलब कमेंट किया जा रहा है वो जो है ना दिल पर ना ले, उसको बुरा ना लगे, हंसी मजाक के तौर पर कमेंट और हंसी मजाक किया जाता है। ठीक, तो ज़रीफ़ाना नज़्म जिसमें हंसी मजाक हो, तंज़ यानी कि कमेंट हो, उसे के, उसी को कहते हैं ज़रीफ़ाना नज़्म। तो ये barq e Kalisa नाम का चैप्टर जो है ये एक ज़रीफ़ाना नज़्म है जिसमें हंसी मजाक भी है और उस लड़की जो मिस नाम की लड़की है उस पर कमेंट किया गया है, इट मीन्स उसकी अच्छाइयों को दिखाया गया है। ठीक, akbaralahabadi बताए हैं ये सारी चीज़ें। मैं इस नज़्म यानी कि इस कविता के प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका मतलब समझाऊंगी, लेकिन सबसे पहले इस चैप्टर के जो मुसन्निफ़ है akbaralahabadi, इनके बारे में जान लीजिए कुछ डिटेल्स, क्योंकि आप लोग जानते हैं एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है और इसीलिए इनके बारे में जानना ज़रूरी भी है। ठीक, तो सबसे पहले इनके बारे में जानिए। देखिए, इनका पूरा नाम है अकबर हुसैन और इनकी पैदाइश हुई थी अक्टूबर 1845 ईस्वी में इलाहाबाद में। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इनका पूरा नाम है अकबर हुसैन और इनकी पैदाइश 1845 ईस्वी में इलाहाबाद में हुई थी। ठीक, और इसीलिए ये akbaralahabadi के नाम से मशहूर हो गए, क्योंकि शुरुआत में क्या है इनके नाम में अकबर, और ये इलाहाबाद में पैदा हुए थे, तो अकबर और इलाहाबाद, अकबर इलाहाबाद मिलकर akbaralahabadi के नाम से ये मशहूर हो गए। भले इनका नाम था अकबर हुसैन, लेकिन akbaralahabadi के नाम से मशहूर हो गए। इनके नाम से ही मालूम चल जा रहा है कि ये कहाँ पर पैदा हुए थे, akbaralahabadi यानी कि इलाहाबाद में पैदा हुए थे। तो ये याद रखने की ज़रूरत नहीं है कि ये कहाँ पैदा हुए, इनके नाम में ही छुपा है इनकी पैदाइश के जगह का नाम। और उसके बाद से इनके दादाजी का नाम है सैयद फ़ज़ल मोहम्मद और इनके पिताजी यानी कि वालिद का नाम है तफ़ज़्ज़ुल हुसैन। और जब akbaralahabadi 11 साल के थे तो उनके वालिदीन यानी कि उनके माता और पिता दोनों जन का इंतकाल हो गया। कब? 1856 ईस्वी में। 1856 ईस्वी में akbaralahabadi 11 साल के थे, ठीक है। तो उसी वक्त इनके माता पिता की मृत्यु हो गई और उसके बाद से akbaralahabadi का दाखिला हुआ, एडमिशन हुआ मिशन स्कूल में। कौन से स्कूल में? मिशन स्कूल में एडमिशन हुआ। लेकिन इस एडमिशन होने से पहले ये घर पर ही उर्दू, फ़ारसी, अंग्रेज़ी, अरबी और रियाजी की तालीम हासिल कर लिए थे, शुरुआती शिक्षा ले लिए थे इतने सारे मतलब लैंग्वेज की, ठीक है। आगे बढ़िए, वकालत का इम्तहान पास किया। जब इनके मतलब माता पिता की मौत हो गई 1856 ईस्वी में और इनका स्कूल में दाखिला हुआ मिशन स्कूल में, और मिशन स्कूल में जब दाखिला हुआ तो वो उस स्कूल में सिर्फ एक ही साल पढ़े थे। और जब वो पढ़ रहे थे उसी वक्त गदर का हमला हुआ, ठीक है। और उससे हुआ ये कि akbaralahabadi की अलाहाबादी की जो पूरी फैमिली है माली हालत अच्छी नहीं थी, मतलब पैसे की कमी हो गई थी, आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, इसीलिए मिशन स्कूल ये छोड़ दिए, नहीं पढ़ाई किए। और उसके बाद से ये जॉब करना शुरू कर दिए, क्योंकि पैसे की कमी हो गई थी, आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, तो ये पढ़ाई करना छोड़कर जॉब करना शुरू कर दिए। और जॉब करते गए करते गए और जॉब कर कर वो अपने ही पैसे से पढ़ाई करना फिर से शुरू किए और उसके बाद से वकालत का इम्तहान पास किए और फिर वकील बन गए। और बहुत ही ब्रांडेड, आप बोल सकते हैं बहुत ही एक्सपर्ट वकील बने। इनका नाम और इनकी शोहरत चारों तरफ जो है ना होने लगी और ये बोल सकते हैं फेमस वकील भी बने। और 1903 में इनका रिटायरमेंट हो गया। 1903 में ये रिटायर हो गए वकील के पोस्ट से, ठीक। और आगे बढ़िए, 1898 ईस्वी में खान बहादुर का खिताब भी, खिताब भी मिला। जब akbaralahabadi वकील थे ना तो बहुत ही अच्छा वकालत किया करते थे, यहाँ तक कि ये एक बार जज भी रहे हैं। तो वकील होने की वजह से और अपना जो आप बोल सकते हैं फ़र्ज़ सही तरीके से अदा करने से, मतलब आप बोल सकते हैं न्याय के लिए लड़ने की वजह से और अच्छी वकालत करने की वजह से इनको 1898 ईस्वी में खान बहादुर का खिताब भी मिला था, ठीक। और आगे बढ़िए, अक्टूबर 1910 में उनकी बीवी का और 1913 ईस्वी में उनके बेटे का इंतकाल हो गया। इनके माता पिता का तो ऑलरेडी इंतकाल हो ही गया था 1856 ईस्वी में। उसके बाद से इनका रिटायरमेंट भी हो गया, वकील के पोस्ट से रिटायर हो गए ये। उसके बाद से जब ये रिटायर हुए तो इनका थोड़ा तबीयत ठीक नहीं रहता था, मतलब इनका तबीयत नासाज रहता था। फिर उसके बाद से हुआ ये कि अक्टूबर 1910 में इनकी बीवी का भी इंतकाल हो गया और 1913 में इनके बेटे का भी इंतकाल हो गया। इनके पास जीने के लिए कोई वजह ही नहीं था। एक तो खुद तबीयत ख़राब रहती थी, पोस्ट से रिटायर भी हो गए थे, माता पिता का इंतकाल ही हो गया था, बीवी और बच्चों का भी इंतकाल हो गया था।
वैसा बेटा जिसको मतलब ये अब दिल से भी ज़्यादा, अपने से भी ज़्यादा मोहब्बत किया करते थे, वो बेटे की मतलब मौत हो गई थी, बेटे और बीवी की मौत हो गई थी, माता पिता की मौत हो गई थी, तो इनके पास कोई जीने का वजह ही नहीं था। इनकी और ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई और हुआ ये कि 9 सितंबर उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को इलाहाबाद में ही इनका इंतकाल हो गया, akbaralahabadi की, ठीक है। और यहीं पर इनका इंतकाल हो गया, इलाहाबाद में इनको दफना दिया गया। और अकबर जो है ना अवध पंच के 9 रत्नों में शुमार भी होते हैं, यानी कि अवध पंच के 9 रत्नों में इनको शामिल किया जाता है, ठीक। तो ये याद रखिएगा akbaralahabadi के बारे में। थोड़ा हम लोग इमोशनल हो गए लास्ट में, आखिर akbaralahabadi की मतलब लास्ट में आकर मृत्यु ही ऐसी हुई थी कि कोई भी इंसान सुनकर इमोशनल हो जाएगा भाई, उनकी बीवी बच्चों माता पिता सबका इंतकाल हो गया, तो ये थोड़ा इमोशनल होने वाली बात भी है, बट कोई दिक्कत नहीं है। अब चलिए मैं आप लोगों को समझाती हूँ इस barq e Kalisa नाम के ज़रीफ़ाना नज़्म में, नज़्म को, जिसमें कमेंट भी है और हंसी मजाक भी है, ठीक। तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए मैं आप लोगों को इस नज़्म के प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका मतलब समझाती हूँ। देखिए, शुरुआत में akbaralahabadi लिखे हैं कि रात उस मिस से कलीसा में हुआ मैं दो चार, हाय व हुस्न व शोख़ व नज़ाकत व उभार, जुल्फ़ पेचा में व सजधज के बलाए भी मरीद, कदे राना में वह चमखम के क़यामत भी शहीद, आँखें व फितने दौरा के गुनाहगार करे, गाल व सुबह दरख्शा के मुलक मलक प्यार करे, गरम तकरीर जिसे सुनने को शोला लपके, दिलकश आवाज़ सुनकर जिसे बुलबुल झपके। यहाँ पर बोल रहे हैं akbaralahabadi कि उस रात मुझे कलीसा में यानी कि चर्च में उस मिस नाम की लड़की से मुलाकात हुई, यानी कि मैं उस लड़की से दो चार हुआ, ठीक है। और हाय उसकी हुस्न और उसकी नज़ाकत क्या कहें, कहने लायक है नहीं, मतलब कहूँगा तो मैं बयान नहीं कर सकता, मतलब क्या उसकी नज़ाकत, क्या उसका हुस्न था। जुल्फ़ पेचा, यानी कि वो ऐसे जुल्फ़ पेचा में सज धज के आई थी और मतलब ऐसे लग रहा था कि सभी लोग उसी को देख रहे हैं, उस मिस नाम की लड़की को ही देख रहे हैं, ठीक है। आंखें वो फितने दौरा के गुनाहगार करे, उसकी आंखें इतनी खूबसूरत कि देखने वाले भी गुनाहगार हो जाएं, ठीक है। गाल ऐसे कि मतलब जो फरिश्ते हैं वो भी प्यार करे। गरम तकरीर, यानी कि वो जब बातें करती, तकरीरें करती तो सुनने वालों के शोला लप लपके, यानी कि सभी लोग सुन उसकी आवाज़ को सुनना चाहें। और दिलकश आवाज़, उसकी आवाज़ ऐसी कि बुलबुल की आवाज़ भी उसके सामने फीकी पड़ जाए, ठीक है। आगे बढ़िए, दिलकशी चाल में ऐसी कि सितारे रुक जाए, सरकशी नाज में ऐसी कि गो गवर्नर झुक जाए, आतिश हुस्न से तकवा को जलाने वाली, बिजली लुत्फ़ तबस्सुम से गिराने वाली, पहलुए हुस्न हसने, एक मिनट, पहले हसने बयां शोखी तकरीर में गर्क, टर्की व मिस्र व फ़िलिस्तीन की हालात में बर्क, पिस गया लुट गया दिल में सकत ही न रही, सुर थे तमकीन के जिस गत में वो गत ही न रही। यहाँ पर बोल रहे हैं कि दिलकशी चाल, उसकी चाल ऐसी कि सभी लोग देखते ही रह जाए, मतलब देखते देखते सितारे भी रुक जाए, उसकी ऐसी चाल थी। उसके बाद से मतलब अपने हुस्न से बिजलियाँ गिराने वाली, मतलब सभी तरह से वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। और मतलब उसकी तकरीर में, यानी कि जब वो बातें करती तो उसकी तकरीर में ज़्यादातर तुर्की, मिस्र और फ़िलिस्तीन की, ये तीनों देश की बात ज़्यादा करती वो, ठीक है। और बोल रहे हैं आगे, पिस गया लुट गया दिल में सकत ही ना रही, मतलब बोल रहे हैं पिस गया मैं लुट गया, ठीक है, दिल मतलब सकत ही ना रही, मतलब ताकत ही ना रही, सुर थे तमकीन के जिस गत में वो गत ही ना रही, ज़ब्त के अज़म का उस वक्त असर कुछ ना हुआ, या हफीज़ का किया वर्द मगर कुछ ना हुआ। बोल रहे हैं कि मैं पिस गया, मैं लुट गया, दिल में जो है ना सकत ही ना रही, मैं अपने आप को मतलब पूरी कोशिश की कि रोक लूँ, मैं अपने आप को रोकने की पूरी कोशिश की, यहाँ तक कि खुदा का भी नाम ले रहा था मैं। akbaralahabadi बोल रहे हैं कि मैं खुदा का नाम ले रहा था, कलमा पढ़ रहा था कि मैं किसी तरह रुक जाऊं, बट मैं अपने आप को ज़ब्त नहीं कर पाया, रोक नहीं पाया, और मैं उस मिस, वो मिस नाम की लड़की उसके पास चला ही गया आखिर में, और जाकर बोला, अब देखिए क्या बोले कि अर्ज़ की मैंने ए गुलशन फितरत की बहार, दौलत व इज़्ज़त व ईमा तेरे कदमों पे निसार, तू अगर अहद वफा बांध के मेरी हो जाए, सारी दुनिया से मेरी क़लब को सीरी हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पर बोल रहे हैं, जाकर akbaralahabadi उस मिस के, मिस के पास खड़े हो गए और अर्ज़ किए, यानी कि बोले उस मिस नाम की लड़की से कि ए गुलशन फितरत की बहार, उस लड़की को क्या बोले, ए गुलशन फितरत की बहार, अगर तू सब कुछ छोड़कर, सारी दुनिया को छोड़कर मेरी हो जाओ तो मुझे इस दुनिया में और कुछ नहीं चाहिए, मैं तेरे कदमों पर अपना दौलत, इज़्ज़त, ईमान सब कुछ निसार कर दूंगा, बस तुम मेरी हो जाओ सब कुछ छोड़कर। ठीक है, अब देखिए आगे क्या हुआ। शौक़ के जोश में मैंने जो ज़ुबान यूँ खोली, ना, नाज़ व अंदाज से त्योरी को चढ़ाकर बोली, गैर मुमकिन है मुझे उन मुसलमानों से, बूए खू आती है उस कौम के इंसानों से। लन तरानी की यह लेते हैं नमाजी बनकर, हमले सरहद पर किया करते हैं गाज़ी बनकर, कोई बनता है जो मेहदी तो बिगड़ जाते, आग में कूदते तोप से लड़ जाते, गुल गुल खिलाए कोई मैदान में इतरा जाए, पाए सामाने अकामत तो क़यामत ढाए, मुतमईन हो कोई क्यों कर यह है नेक निहाद, है हुनूज़ उनकी रगों में असर हुक्म जिहाद। दुश्मन सब्र के नज़रों में लगावट पाई, कामयाबी की दिलजार से ने आहट पाई, अर्ज़ की मैंने ए लज्ज़त जां राहत रूह, अब ज़माने पे नहीं है असर आदम व नूह। देखिए जब ये जाकर बोले akbaralahabadi उस लड़की से कि तुम सब कुछ छोड़कर मेरी हो जाओ, मैं तुम्हारे कदमों में अपना दौलत, इज़्ज़त, ईमान सब कुछ निसार कर दूंगा, तब वो जो लड़की है वो नाज व अंदाज और त्यूरी को चढ़ाकर बोली, यानी कि भौं को चढ़ाकर और गुस्सा होकर बोली, गैर मुमकिन है तुमसे मोहब्बत कभी नहीं हो सकता है, मुझे मुसलमानों से नफ़रत है, उनसे खून की बू आती है, वो लन तरानी की लेते हैं नमाजी बनकर, नमाजी बनकर वो बड़े बड़े डिंग मारते हैं, डिंग हाँकते, बड़े बड़े भाषणें दिया करते हैं और उसके बाद से सरहद पर गाजी बनकर वो लड़ने चले जाते हैं। कोई बनता है जो मेहदी तो बिगड़ जाते हैं, आग में कूदते हैं तोप से लड़ जाते हैं। अगर कोई मतलब अच्छी बातें बताए तो उससे दुश्मनी मोड़ लेते हैं और उसके बाद से आग में कूदते हैं, तोप से लड़ जाते हैं। गुल खिलाए कोई मैदान में तो इतरा जाए, अगर किसी मुसलमान की तारीफ़ कर दो तो वो मतलब अपने आप को मतलब क्या बोल सकते हैं, बादशाही समझने लगता है, ठीक है, लगता है उसके जैसा मतलब कोई है ही नहीं, इतराने लगता है अपने आप में। मतलब जो है ना मिस, वो मिस नाम की जो लड़की रहती है वो मुसलमानों की बुराई करती है और बोलती है कि मुझे मुझे मुसलमानों से सख्त नफ़रत है, ठीक है, मुसलमानों से मोहब्बत कभी नहीं ऐसा हो सकता है, वो हमेशा दूसरों को कत्ल किया करते हैं, उनके उनसे मुझे खून की बू आती है, ये मतलब नफ़रत भरे अंदाज में वो बोली मिस नाम की लड़की। तो ये बात सुनकर akbaralahabadi बोले कि अर्ज़ की मैंने कि ए लज्जते जा राहते रूह, अब ज़माने पे नहीं असर आदम वनू। बोले akbaralahabadi कि ए मेरी रूह को राहत दिलाने वाली, अब ज़माने पे, अब इस ज़माने पे अब आदम व नूह का असर नहीं रहा, अब पहले अभी के मुसलमान पहले के मुसलमान के जैसे नहीं रहे। शजर तूर का अब उस बाग में पौधा ही नहीं, गेसुए हूर का उस दौर में सौदा ही नहीं। अब कहाँ जहन में बाकी है बराक व रफ़ रफ़, टकटकी बंद गई है कौम के अंजुमन की तरफ। हम में बाकी नहीं अब खालिद जाबाज का रंग, दिल पे गालिब है फ़क़त हाफिज़ शिराज़ का रंग। या ना वह नारा तकबीर ना वह जोश सिपा, सबके सब आप ही पर पढ़ते हैं सुबहान अल्लाह। जोहरे तेग मुजाहिद तेरे अबरू पर निसार, नूर ईमान का तेरे आईना रू पे निसार। उठ गई सोफ़ा खातिर से वह बहस बदवनेक, दो दिले हो रहे हैं कहते हैं अल्लाह को एक। देखिए यहाँ पर बोल रहे हैं कि akbaralahabadi बोले उस लड़की से कि अभी के जो मुसलमान हैं वो टोटली चेंज हो चुके हैं। पहले के मुसलमानों में वो जोश था, वो जुनून था, वो ताकत थी, लेकिन अभी के मुसलमान जो है ना उनमें वो जोश, वो जुनून, वो ताकत, ठीक है, वो सब ख़त्म हो चुका है। अब इन अभी के मुसलमानों में खालिद जाबाज़ का रंग कहाँ रहा, यानी कि वो ये शायद वो थे खालिद जाबाज़ जो शायद इकतालीस जंग लड़े थे और इकतालीस जंग में कभी हार नहीं माने थे। तो वही akbaralahabadi बोल रहे हैं कि अभी के मुसलमानों में खालिद जाबाज़ का रंग कहाँ, वैसा ताकत, वैसा जोश और वैसा जुनून कहाँ, ठीक है। अभी तो सभी लोग जितने भी मुसलमान हैं सभी मुसलमान क्या कर रहे हैं, शेर व शायरी कर रहे हैं मिर्ज़ा गालिब की तरह, ठीक है। सभी लोग इश्क, जितने भी मुसलमान हैं अब इश्क और मोहब्बत में डूबे हैं, ठीक है। अब अभी के मुसलमानों में वो नारे तकबीर लगाने का ताकत ही नहीं है, मतलब नारे तकबीर नारा लगाने का ताकत ही नहीं है। अब सभी के मुसलमान सिर्फ सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह कर रहे हैं, वैसी ताकत ही नहीं है कि अभी के मुसलमान नारे तकबीर का नारा लगा सके। पहले लगता था, पहले के मुसलमान में ऐसे जोश और ऐसे जुनून थे, ठीक है। और फिर बोल रहे हैं कि अभी जो है ना दो दिले हो रहे हैं, कहते हैं अल्लाह को एक। अब जो है ना सभी मुसलमान और जितने भी लोग हैं सब अल्लाह को एक मानते हैं, ठीक। मुझ पे कुछ वजह एताब आपको एजान नहीं, नाम ही नाम है वरना मैं मुसलमान नहीं। जब कहा साफ़ या मैंने कि जो हाँ जो हो साहब फ़हम तो निकालो दिल नाजुक से या शबे या वहम, मेरे इस्लाम को एक किस्सा माजी समझो, हंस के बोली कि तो फिर मुझको भी राज़ी समझो। यहाँ पर बोल रहे हैं akbaralahabadi कि नाम ही नाम है वरना मैं मुसलमान नहीं। मतलब हम लोग नाम के मुसलमान हैं, हम लोग जो है ना मुसलमान हैं लेकिन नाम के मुसलमान हैं। पहले के मुसलमानों के जैसा हम लोग बिल्कुल भी नहीं हैं, पहले के मुसलमान से बिल्कुल हम लोग अलग हट चुके हैं, ठीक है। अभी के मुसलमान में ताकत, वैसा जुनून और जोश नहीं रहा। तो बोल रहे हैं akbaralahabadi उस लड़की से, तो फिर ये जो भी तुम अपने अंदर वहम बैठा कर रखी हो कि मुसलमान कत्ल किया करते हैं, ठीक है, उसके बाद से सरहद पर जाकर लड़ाइयाँ करते हैं, या फिर जो भी तुम अपने अंदर मुसलमान के लिए वहम बैठा कर रखी हो निकाल दो, क्योंकि अभी के मुसलमान टोटली चेंज हो चुके हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और ये जो तुम जो भी कहानी सुनी हो मुसलमानों की, जो भी किस्सा सुनी हो, ये माजी समझो, यानी कि गुजरा हुआ ज़माना समझो, ये पहले के ज़माने में होता था, ठीक है, अभी ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। तो तुम इसको माजी समझो, यानी कि गुजरा हुआ ज़माना समझो। तो ये बात सुनकर वो जो लड़की है मिस, वो बोली ठीक है, वो हंसकर बोली ठीक है, तो फिर मुझको भी राज़ी समझो, ठीक है। तो यहीं पर होता है आप लोगों का ये चैप्टर कंप्लीट और ये नज़्म यानी कि कविता कंप्लीट। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाना मत भूलिएगा। घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।